हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का एग्जाम सेतु चैनल में। हम अपने जानो संविधान की सीरीज में आर्टिकल नंबर 21 पे पहुंच गए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। छोटा सा है लेकिन इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है। आर्टिकल 21 क्या कहता है? Protection of life and personal liberty. Protection of life and personal liberty, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। No person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure established by law. ये एक्ट इतना ज़्यादा बड़ा है, आर्टिकल 21 इतना बड़ा है कि पूरे एक घंटे की वीडियो इसके ऊपर बन सकती है। लेकिन क्योंकि मुझे सिर्फ संविधान पे फोकस करना है तो मैं सिर्फ आपको संविधान के शब्दों का मतलब समझा रही हूँ कि आर्टिकल 21 क्या कहना चाहता है। आर्टिकल 21 ये कहना चाहता है कि एक तो हर किसी को जीने का अधिकार है, बेवजह कोई किसी को मार नहीं सकता, ठीक है। सिर्फ आप प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय लॉ, जैसा कानून कहता है, कानून के अकॉर्डिंग ही किसी की आप लाइफ ले सकते हो। जैसे किसी को फांसी मिलती है तो कानून के अकॉर्डिंग ही मिलती है, ठीक है, कानून के अकॉर्डिंग ही मिलती है। तो इसके अलावा कोई किसी की लाइफ, कोई किसी की पर्सनल लिबर्टी को नहीं ले सकता। पर्सनल लिबर्टी का मतलब यहाँ पे ये है, इंडिया के बाहर भी अगर किसी को घूमना है तो वो आपका अधिकार है। आपको वीज़ा अगर कोई देश अलाउ करता है तो आप जा सकते हैं। कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे। अब देखिए यहाँ पे क्या कहा, जीवन जीने का अधिकार है। जीवन जीने का मतलब क्या केवल सांस लेना है कि आपको मार रहे हैं, पीट रहे हैं, लेकिन आपके सांस अभी भी चल रहे हैं, आपको खाना नहीं दे रहा है, आपको पढ़ाई नहीं करने दे रहे हैं, क्या वो राइट टू लाइफ में नहीं आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए, क्योंकि जीवन जीने का मतलब सिर्फ सांस लेना नहीं है। जीवन जीने का मतलब ये है कि आप अपने डिसीजन खुद ले सकें, आप अपनी जिंदगी को सुचारू रूप से खुद चला सकें। तो राइट टू लाइफ के अंदर, राइट टू लाइफ के अंदर और भी बहुत सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट ने ऐड कर दी। बहुत ही इंपॉर्टेंट इसके साथ एक केस जुड़ा हुआ है। वैसे तो बहुत सारे केस हैं, जैसे ज्ञान कौर केस है, ठीक है, और जैसे आपकी ये, अ, मेनका गांधी केस है, लेकिन मैं उन केसेस में नहीं जा रही क्योंकि मैंने आपको बताया मैं सिर्फ संविधान को इंटरप्रेट कर रही हूँ आप लोगों के लिए। अब देखिए आर्टिकल 21 में राइट टू लाइफ, मैंने आपको कहा राइट टू लाइफ का मतलब खुद के डिसीजन से, खुद के डिसीजन से जीना। आपके पास आपके डिसीजंस लेने की ताकत है, ठीक है। डिसीजन कब ले पाओगे? जब आपके अंदर नॉलेज होगी तभी तो डिसीजन ले पाओगे। और नॉलेज कैसे आएगी? एजुकेशन से। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, जिंदगी जीने के लिए शिक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि शिक्षा नहीं होगी तो कोई व्यक्ति निर्णय नहीं ले पाएगा, सही बुरे का पता नहीं लगा पाएगा, और अगर आप निर्णय ही नहीं ले पाए तो आपकी ज़िंदगी क्या है। तो आर्टिकल 21 ए भारतीय संविधान ने ऐड किया और इसके अंदर राइट टू एजुकेशन डाल दिया। राइट टू एजुकेशन डाल दिया कि 6 से लेके 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार है। राइट टू एजुकेशन डाल दिया आर्टिकल 21 ए के अंदर।
इसके अंदर और बहुत सारी बातें हैं, बहुत अलग अलग केस होते हैं आर्टिकल 21 के अंदर। मैं आपको थोड़ी सी झलक दिखा दूं इसके अंदर और क्या बातें हैं कि जिंदगी जीने के लिए शुद्ध पानी चाहिए, राइट टू कंजर्व नेचर है, ताज़ा पानी का अधिकार है, फ्रेश वाटर का अधिकार है, फ्रेश एनवायरनमेंट का अधिकार है आपको, आपको राइट टू स्लीप का अधिकार है, सोने का अधिकार है, ठीक है, आपको right to against noise pollution का अधिकार है कि आपका अधिकार है कि आप किसी ऐसे जगह पे ना रहो जहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइस पॉल्यूशन हो रहा है। तो बहुत सारी जो आप दैनिक दिनचर्या के अंदर चीज़ें डालते हो वो सब आपके आर्टिकल 21 के अंदर आता है, वो सब आपके आर्टिकल 21 में। ये कैसे आया, ये सब मेनका गांधी के केस से आया, और वो केस क्या है वो मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सकती क्योंकि गाइज उससे वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी और हम अपने मार्ग से भटक सकते हैं। हमारा मकसद क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स को समझना। मैं आपको सिर्फ इतनी सी बातें आप लोगों को बताना चाह रही हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन इसके अंदर क्या कह रहा है। प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, ये शब्द जो है इसका मतलब मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि प्रक्रिया के अनुसार ही कोई काम करोगे आप। प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ क्या है, लॉ के अंदर ये कह दिया, लॉ के अंदर ये कह दिया कि ए और बी की लड़ाई हुई है, बी ने ए के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी, तो एफआईआर जब दर्ज कर दी तो पुलिस जाएगी ए को पकड़ने, पुलिस ए को पकड़ने जाएगी 24 घंटे के अंदर अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करेगी, उसको मजिस्ट्रेट के सामने रखेगी, 24 घंटे के अंदर अंदर ए को मजिस्ट्रेट के सामने रखेगी, फिर मजिस्ट्रेट जो कहेगा उसके अकॉर्डिंग आगे ए पे कार्यवाही होगी, फिर उसको कोर्ट में पेश किया जाएगा, फिर उसके ऊपर केस लगेगा, फिर कोर्ट अपनी सज़ा सुनाएगी। मतलब ये क्या है, ये पूरा प्रोसीजर है जो लॉ के अंदर लिखा हुआ है, सीआरपीसी के अंदर लिखा हुआ है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के अंदर लिखा हुआ है। अगर कोई भी व्यक्ति अब सीधा बिना एफआईआर अगर पुलिस पकड़ के ले जाए, बिना एफआईआर पुलिस पकड़ के ले जाए, मतलब आपने किसी की लिबर्टी छीन ली और लॉ इसकी इजाज़त नहीं दे रहा है, आपने प्रोसीजर लॉ के अकॉर्डिंग फॉलो नहीं किया है। जो भी कानून बने हैं उनको एज it is follow करना आपका प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ कहलाता है। आर्टिकल 21 आपको जीने की आज़ादी दे रहा है, आपको विदेशों में घूमने की आज़ादी दे रहा है। आपको, आपको एक बात बता दूं, आर्टिकल 19 के अंदर हमने राइट टू फ्रीडम देखा था ना, right to move freely, right to move freely देखा था हमने, राइट टू मूव फ्रीली देखा था। ये कहाँ की बात हो रही है आर्टिकल 19 में? केवल इंडिया के अंदर घूमने की बात है। आर्टिकल 21 में लिबर्टी की बात है, मतलब कि आप पूरे विश्व में घूम सकते हो अगर कोई देश आपको इजाज़त देता है पर्टिकुलर लॉज के अकॉर्डिंग वीज़ा बना के, ऐसे नहीं कहीं पे भाग गए घुसपैठियों की तरह। तो आर्टिकल 21 क्या कह रहा है ये हम लोगों ने समझा, उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया। Thank you so much, take care, bye bye.